Welcome to Pure Cooking. इस वीडियो में मैं हैदराबादी शादियों में सर्व किया जाने वाला malai mutton की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। देख सकते हैं आप ये malai mutton कितना मज़ेदार बना है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले इसको mutton को हम मैरिनेट करेंगे। तो 500 ग्राम मैंने mutton लिया है, विथ बोन लिया है मैंने, आप चाहे तो बोनलेस ले लें। अब इसमें ऐड करेंगे नमक, अपने टेस्ट के हिसाब से नमक ऐड कर दें। वन टीस्पून हम इसमें जिंजर गार्लिक पेस्ट ऐड करेंगे, one tablespoon green chilli का पेस्ट और one teaspoon raw papaya paste. Raw papaya paste अगर आपके पास में नहीं है तो आप इसको गला लें, प्रेशर कुक कर लें mutton को। अब इन सारे चीज़ों को मिक्स करके हमें इसको मैरिनेट करके रखना है। साथ में हम ऐड करेंगे 200 ग्राम गाढ़ी थिक दही और टू टीस्पून घी। अगर आपके पास में गाढ़ी दही नहीं है तो आप थोड़ा सा इसको पानी को छन्नी में रख के कम कर लें और घी डालने से जो mutton है वो बहुत ही सॉफ्ट और सिल्की बनेगा। अब इसे अच्छे से मिक्स करके कम से कम दो घंटे के लिए मैरिनेट करके रखना है। इस तरह से मैरिनेट करने से जो मसाले हैं वो mutton में अब्जॉर्ब हो जाएंगे और बहुत ही मज़ेदार बनेगा। अब हम इसको Smokey फ्लेवर देंगे। तो इसके अंदर मैंने छोटी सी कटोरी रख दी है, इसके ऊपर जलता हुआ कोयला रखेंगे और ऑयल डाल के इसको हम अच्छा सा mutton को स्मोक कर देंगे। तो ये जो Smokey फ्लेवर हम दे रहे हैं इसकी वजह से ये ऐसे लगेगा mutton जैसे लकड़ियों पर पकाते हैं वैसा मज़ा आ जाएगा। अब ग्रेवी को थिक करने के लिए यहाँ पर मैं खरबूज के बीज यूज़ कर रही हूँ 50 ग्राम। इसे मैंने एक घंटे के लिए भिगा के रखा था। इसे ग्राइंडर के जार में डाल के बारीक सा पेस्ट बना लेंगे। आप इसकी जगह काजू भी यूज़ कर सकते हैं। अब मसाला पेस्ट भी तैयार है तो अब हम बनाना शुरू करते हैं रेसिपी। तो इसके लिए पॉट में मैंने टू टीस्पून ऑयल डाला है। इसमें ऐड करेंगे वन टेबल स्पून बटर, दो इलायची, दो लौंग, एक पिंच शाहजीरा और एक इंच की सिनेमन स्टिक। बटर ही डालें, इससे जो ग्रेवी का टेस्ट है वो बहुत ही बढ़िया आएगा, क्रीमी सा आएगा। साथ में मैंने तीन बे लीफ भी ऐड कर दी है। बटर को बिल्कुल घुलाएंगे नहीं क्योंकि ये धीरे धीरे घुल जाएगा। इसमें ऐड करेंगे two teaspoon ginger garlic paste और अच्छे से हमने अदरक लहसुन के पेस्ट को भून लेना है। और साथ में हम ऐड करेंगे एक प्याज, ये मीडियम साइज़ की प्याज है, इसे मैंने बिल्कुल बारीक सा चॉप किया है ताकि ये mutton के साथ में अच्छे से गल जाए। और प्याज को हमें हल्का सा फ्राई करना है गुलाबी होने तक इसके किनारे, क्योंकि ज़्यादा अगर हम इसको फ्राई कर देंगे तो फिर ग्रेवी का कलर डार्क आएगा जो हम नहीं चाहते। तो देखिए गुलाबी होने लगी थी प्याज, तो अब हम इसमें जो हमने मैरिनेट करके रखा है mutton वो ऐड कर दें। और जैसे मैंने बताया अगर आपके पास में गोश्त नहीं गलता है तो आप ये गोश्त को प्रेशर कुक करके ये सारा प्रोसेस करें। अब देखिए पाँच मिनट के लिए हाई फ्लेम पर मैंने इसको भून लिया है और गोश्त का कलर चेंज हो गया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे वन टीस्पून धनिया पाउडर, वन टीस्पून भुने हुए ज़ीरे का powder, one teaspoon black pepper powder और one teaspoon red chilli powder. और अच्छे से मसालों को मसालों के साथ में गोश्त को भून लेंगे। मैं हमेशा कहती हूँ कि गोश्त को भूनने से टेस्टी बनता है गोश्त। और देखिए भुन गया है मसाला और इसमें से अच्छी सी खुशबू आ रही है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे जो हमने खरबूज के बीज पीस के रखे हैं वो, और इसके साथ में भी हम मसाले के साथ में भी इसको पका लेंगे एक दो से तीन मिनट के लिए। और जो ग्राइंडर का जार था उसे और कढ़ाई जिसमें मैंने mutton को मैरिनेट किया था उसको मैंने एक कप पानी से रिंस कर लिया है। वो पानी हम mutton में ऐड कर देंगे और mutton को अच्छे से गलने तक पका लेंगे। तो ढक देंगे इसको।
और कवर करके हमने इसको हाई फ्लेम पर 15 से 20 मिनट के लिए पका लेना है। और बीच बीच में हम इसको निकाल के चम्मच हिला लेंगे ताकि नीचे से ये जले नहीं। अब देखिए mutton अच्छे से पक गया है और इसका ऑयल भी रिलीज़ हो गया है और हमने Raw Papaya paste लगाया था तो ये mutton जो है गल गया है। अब देखिए अब हम इसमें जो इसका नाम है malai Mutton मलाई, तो इसीलिए हम इसमें मलाई ऐड कर रहे हैं। तो ये मलाई मैं घर की मलाई है, मेरे पास में फुल फैट मिल्क मैं यूज़ करती हूँ, तो उसी से मैं हाफ कप मलाई इसमें ऐड कर रही हूँ। अगर आपके पास में किसी वजह से ये नहीं है तो आप फ्रेश क्रीम ऐड कर सकते हैं, दोनों का टेस्ट सेम आता है। तो ये जो हम मलाई डाल रहे हैं इसकी वजह से ये जो ग्रेवी है बहुत ही रिच और सिल्की सी हो जाएगी। साथ में मैं इसमें हाफ कप दूध ऐड कर रही हूँ और ये भी फुल फैट मिल्क ही है। इससे जो है टेस्ट बहुत ही रिच आया है ग्रेवी का। अब एक पाँच मिनट के लिए हम इसको पका लेंगे इसी तरह से और इसमें ऐड करेंगे कसूरी मेथी। आ, कसूरी मेथी इसमें वन टीस्पून में ऐड कर रही हूँ। ये रेसिपी का ख़ास हिस्सा है तो ज़रूर ऐड करें। और इसको अब हम बिल्कुल लो फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए पका लेंगे बस। यहाँ पर मैं आपको बता रही हूँ कि mutton कितनी अच्छी तरीके से गल गया है। और अब देखिए ऑयल भी रिलीज़ हो गया है ग्रेवी का। तो अब हम इसमें लास्ट में क्वार्टर टी स्पून हैदराबादी गरम मसाला ऐड करेंगे। आपके पास में जो भी गरम मसाला है वो ऐड कर दें। अब देखिए ऑयल रिलीज़ हो गया है। लो फ्लेम पर पाँच मिनट के बाद पकाने के बाद में अब हम इसको सर्व कर देंगे। तो मैंने इसको हैदराबादी नान के साथ में सर्व किया है। आप चाहें तो इसको रुमाली रोटी के साथ में या तंदूरी रोटी के साथ में भी सर्व कर सकते हैं या फिर किसी भी बघारे खाने के साथ में भी सर्व कर सकते हैं। तो अब हम इसको सर्व कर देंगे। देख सकते हैं आप कितना रिच ये mutton बना है, इसकी ग्रेवी कितनी सिल्की बनी है। तो टेस्टी mutton मलाई की रेसिपी अगर आपको अच्छी लगी तो इस वीडियो को ज़रूर एक लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फैमिली और फ्रेंड्स से जिनको ये रेसिपी पसंद आएगी, और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल Pure Cooking को ऐसे ही यूज़फुल वीडियोस के लिए। और कमेंट करके मुझे आप बता सकते हैं कि और कैसे रेसिपीज़ आप देखना चाहते हैं। Thanks for watching. और स्मोकिंग का पार्ट स्किप मत कीजिए, इससे mutton जो है बहुत ही फ्लेवरफुल बना है।